गुरुवचन सदा संग कीजिए, श्रवण कीजिए गुरु के वचन का, अपने भक्ति की नींव को दृढ़ करने के लिए। गुरु आश्रय, अपने को सदा गुरु के आश्रित मानिए, अनन्य भाव से आश्रित रहिए। गुरु आधार, गुरु को ही अपना आधार मानिए और किसी को नहीं। और गुरु कृपा, सदा गुरु की कृपाओं को रियलाइज कीजिए। मैं कहाँ था, कहाँ पहुँच गया, कौवा था हंस बन गया, जो जानता नहीं था वो जना दिया गुरु ने, क्या नहीं किया, रक्षा की, संभाला सदा मुझे। उन कृपाओं को रियलाइज करके रोइए, याद कीजिए और परम व्याकुलता पैदा कीजिए उनके मिलन की। और गुरु सेवा, कतराइए मत गुरु सेवा से। यही गुरु सेवा ही हमारे अंतःकरण को शुद्ध करेगी। हमारी प्रगति गुरु सेवा से ही होगी, क्योंकि गुरु सेवा साक्षात प्रभु का कृपा प्रसाद है। यस्य देवे परा भक्तिर यथा देवे तथा गुरौ। जैसी भक्ति तुम्हारी अपने इष्ट के प्रति है वैसी ही भक्ति गुरु के प्रति हो, तभी प्रकाश्यन्ते, तभी तुम्हारा चित्त वो गुरु अज्ञान को दूर करके प्रकाशित करेगा, तुम्हारे बुद्धि में ज्ञान भरेगा, तुम्हें उज्जवल करेगा। तो गुरु साक्षात इष्ट हैं। संतो दिशंति चक्षुंषि बहिरर्कः समुत्थितः देवता बांधवा संत संत आत्माहमेव च। भागवत। घने से घना अंधकार क्यों ना हो, जब भगवान भास्कर उदय होते हैं तो उनकी किरणों से, किरणों के विस्तार से अंधकार दूर हो जाता है, जीवन गतिमान हो जाता है, उजाला हो जाता है चारों ओर। ठीक इसी प्रकार भगवान कह रहे हैं कि किसी के जीवन में कितना ही अंधकार क्यों ना हो, यदि वो गुरु की शरण में चला जाता है तो संतो दिशंति चक्षुंषि, वो संत नेत्र देने वाले हैं, दृष्टि देने वाले हैं तुम्हें और मुझे दिखाने वाले हैं। भगवान कह रहे हैं जिसको जीवन में सदगुरु मिल गए, सतरति सतरति सलोकांस्तारयति, नारद भक्ति सूत्र। जो स्वयं आनंद से तर है, ओतप्रोत है, वो क्या करता है? वो जीवों को माया के गर्त से बाहर निकालता है, उसका मोह नष्ट करता है, उसको माया से तारता है और उसके पास जो आनंद है उससे जीव को ओतप्रोत करता है, तारता है वो सबको। उसका काम ही है। गुरु बिनु भवनिधि तरई न कोई। उनके दिव्य वचन साक्षात कृपा का आलोक है, जिसके श्रवण मात्र से जीव के चित्त का मार्जन होता है और वो चित्त आलोकित होता है। अरे उनके निकट बैठने मात्र से भगवत चिंतन प्रारंभ होने लगता है। उनके दिव्य वचनों के श्रवण से ये संशय की ग्रंथियां खुलने लगती हैं, जीव निर्भ्रांत होता है, निर्द्वंद होता है। ये तन विष की बेलरी, ये तन विष की बेलरी, गुरु अमृत की खान। शीश दिए जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान। क्या नहीं करता वो गुरु, कुछ नहीं मिलेगा बिना संत की कृपा के। मुख्यतस्तु महत कृपयैव, सबसे प्रमुख है महत की सेवा, सबसे प्रमुख है गुरु की सेवा, गुरु का संग। बिना गुरु भक्ति के कृष्ण भक्ति प्रारंभ हो ही नहीं सकती। यदि ये पांच चीजें हमने अपने जीवन में कर ली तो फिर नो डाउट वो कृपालु कृपा जो करते हैं करेंगे, विशेष कृपा करेंगे।
सब्सक्राइब करें Raseshwari Devi ji YouTube channel को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिलते रहें लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले।